नमस्कार, मैं हू रुमाना खान, हिदुस्तानी शास्त्रे संधीत में जैपुर अत्रॉली घराने का बड़ा नाम है अच्छा, उस्ताद अल्ला दिया खान को इस घराने की शुरुवात करने वालों में दिना जाता है आज हम जिन महान गाइका का जिक्र करने जा रहे हैं उनकी बात बिना उस्ताद अल्ला दिया खान की बात किये पूरी नहीं हो सकते है हम आज बात करने जा रहे हैं केसर भाई केर करके उस्ताद अल्ला दिया खान भातिय शास्त्रिय संगीत का बड़ा नाम माना जाते हैं कहा जाता है उनका लियास बड़ा कठोर होता था और वो बेहत दुलब और कठिन रागों कुगाया करते थे ऐसा कहा जाता है कि एक बार की बात है उनके पास एक शादी चुदर जोड़ा पहुँचा पती की इच्छा थी कि उनकी पत्वी को अल्ला दिया खान साहब शास्त्रिय संगीत की बारिक्या सिखाएं ऐसा नहीं है कि इस शास्त्रिय संगीत सिखने का शौख उस महिला को नया नया लगा था उन्होंने पहले भी कई बड़े नामों से शास्त्रिय संगीत की बारिक्या सिखी थी अब उनकी इच्छा थी कि वो इस कला में और पारणगत हो जाए लिहाजा वो लोग उस्ताद अल्ला दिया खान के पास पहुँचे थे उस्ताद अल्लादिया खाने पहले तो उस महिला कलाकार को बना गड़ दिया लेकिन फिर बाल में कुछ सोच समझ कर शर्ते रखे और कहा कि अगर शर्ते पूरी हो जाएगी तो वो उस महिला कलाकार को सिखाएगे अब यह कोई असी वैसी शर्ते नहीं थी बेहत मुश्किल औ कि उस महिला कलाकार को तभी सिखाएगे जब वो कम से कम 10 साल तक उनसे सीखे उस्ताद अल्लादिया खान को 10 साल तक सिखाने की फीज पहले ही दे दी जाए चाहे वो कलाकार अंध तक सीखे या ना सीखे उस जमाने में उस्ताद जी ने अपने लिए 200 रुपए हर महीने की तेकी थी अंध में जब उन्हें 5,000 रुपए की रकम मिल गई तब उन्होंने महिला कलाकार को सिखाने के लिए हामी भड़ वो महिला कलाकार थी भार्तिय शास्त्रिय संगीत की दिगच कलाकार केसरवाई केरकर केसरवाई केरकर का जन्म 13 जुलाई 1892 को गोवा के पढ़जी क पास के एक गाउं केरी में हुआ था बचपन में आसपास के मंदिरों में होने वाले भजन किर्टन की आवाज उनके कानों में बस्ती चली गई धीरे धीरे वो उन्धुनों को गुनकुनाने लगी घर में मामा थे जिन्हें गाने बजाने का बड़ा शौप था उन्होंने चोटी सी बच्ची को संगीत सीखने की प्रेडनाने शुरुआत पास के बंदर के पुजारी से हुई फिर जब वो आट साल के हुई तो उन्हें उस्ताद अब्दुल करीम खाने शास्त्री संगीत की बारिक्या सिखाना शुरू किया लेकिन ये स्वसरा जादा लंबाने च तरसल केसर बाई उस्ताद अब्दुल करीम खा से संगीत सिखने के लिए पोलापूर पे रहने लगी लेकिन फिर कुछ पारिवारिक वजहों से उन्हें वाप्तस गो आना पड़ा और संगीत की शिक्षा रूप करी लेकिन जदी ही उन्होंने रामकुरश्न बुवा से इतने गुरू के पास सीखने के बाद केसर बाई केरकर उस्ताद अल्लादियाखा सहाब के पास पहुची थी इस तोरान उनका विभा भी हो गया था शायद यही वजह भी थी कि उस्ताद अल्लादियाखा ने केसर बाई केरकर को शिश्या बनाने से पहले कई कथन शर्ते र संगीत की दीक्षाली उन्होंने अपने गुरू के साथ ही कारेक्रम किये अच्छा अपने गुरू की तरह ही वो भी कठिन रियास किया करती थी केसर भाई केरकर लगतार दस-दस घंटे रियास करती थी यही वज़े थी कि अल्ला दिया खा के साथ वो तक तक रही जब तक उस केसर भाई केरकर ने अकेले मंचिय प्रस्तोतियां देना शुरू किया अपने गुरू की तरहाई केसर भाई केरकर अखर्जवभाव की कही करनी उन्होंने आकाशवानी से अपने कारेक्रम के प्रसारण की हामी कभी नहीं भरी एक बड़ी संगीत कंपनी के साथ जब उनके अप्रूवल के लिए रिकॉर्डिंग भी तो उन्हों उनमें से कुछ गाने दुबारा रिकॉर्ड करने थे उन्होंने ये जानदारी कंपनी के लोगों को दे दे इसी दोरा उनकी तब्यद थोड़ी नासास हो गई कंपनी वाले बीच पीच में आते रहे और केसर भाई केरकर उन्हीं टांती रहे आखिर कार एक दन कंपनी ने टै किया कि वो बगएर दुबारा रिकॉर्डिंग किये गाने रिलीज कर देगी इस बात को लेकर केसर भाई केरकर का उस कंपनी के साथ बड़ा विवाद हुआ उन्होंने कंपनी से कहा कि अब वो उनके स्टूडियों में कभी नहीं जाएगी उस दौर में गाए गाए का इतने बड़े फैसले लेने से कतराते थे लेकिन केसर भाई केरकर ने करके दिखाया 1977 में केसर भाई केरकर ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया अच्छा ये भी सही होगी कि इतने महान कलागारों से सीखने के बावजूद 80 साहर के उम्र तक केसर भाई केरकर ने किसी को अपना शिश्य नहीं बनाया या फिर यू कहें कि उन्हें कोई असा मिला ही नहीं जिसे वो अपने कला के बारिस के तोर पर देख पाती केसर भाई केरकर को गुरू रबिन्रना टेगोर्ड ने सुरश्री की उपाधी दी थी महराष्ट सरकार ने उन्हें राज्य गाईका की पद्वी से नवाजा था इसके अलावा केसर भाई केरकर को पद्वूश्री और पद्मभूशन जैसे सरवोच नागरिक सम्मान से भी नवाजा गया केसर भाई केरकर की एक पहचान ये भी कि वो उसे इलागते से आती है जहां से भारतिय फिल्म गाई की में महान लता मंगेशकर का नाम जुड़ा है लता मंगेशकर के मन में हमेशा से केसर भाई केरकर के लिए इस्ज़त का भाव रहा यहां तक की एक इंटर्व्यू में जड़ लता मंगेशकर से पूछा गया कि उत्तरभारते शास्त्रिय संधीत में अगर किसी एक महान गाय का या गायर ता नाम चुनना हो तो वो किसे चुनेंगी? लतावंगेशकर का जवाब था केसर भाई केरकर जोड़ सकते हैं. Thank you. बिना उस्ताद अल्लादिया खां की बात किये पूरी नहीं हो सकते हैं. हम आज बात करने जा रही हैं केसर भाई केरकर के. उस्ताद अल्लादिया खां भातिय शास्त्रिय संधीत का बड़ा नाम माना जाते हैं. कहा जाता है उनका लियास बड़ा कठोर होता था और वो बेहत दुलब और कठिन रागों कुगाया करते थे ऐसा कहा जाता है कि एक बार की बात है उनके पास एक शादी चुदर जोड़ा पहुचा पती की इच्छा थी कि उनकी पत्वी को अल्ला दिया खां साब शास्त्रिय संगीत की बारीकिया सिखाएं ऐसा नहीं है कि शास्त्रिय संगीत सीखने का शौक उस महिला को नया नया लगा था उन्होंने पहले भी कई बड़े नामों से शास्त्रिय संगीत की बारीकिया सीखी थी अब उनकी इच्छा थी कि वो इस कला में और पारंगत हो जाए लिहाज़ा वो लोग उस्ताद अल्लादिया खां के पास पहुँचे थे उस्ताद अल्लादिया खां ने पहले तो उस महिला कलाकार को बना गर दिया लेकिन फिर बाद में कुछ सोच समझ कर शर्ते रखे और कहा कि अगर शर्ते पूरी हो जाएगी तो वो उस महिला कलाकार को सिखाएगे अब यह कोई ऐसी वैसी शर्ते नहीं थी बेहत मुश्किल और खासी पेचीदा थी उस्ताद अल्ला दिया खां की पहली शर्त थी कि वो उस महिला कलाकार को तभी सिखाएगे जब वो कम से कम दस साल तक उनसे सिखे उस्ताद अल्ला दिया खां को दस साल तक सिखाने की फीज पहले ही दे दी जाए चाहे वो कलाकार अंध तक सिखे या ना सिखे उस जमाने में उस्ताज जी ने अपने लिए 200 रुपए हर महीने की फीज तैकी थी अंध में जब उन्हें 5000 रुपए की रकम मिल गई तब उन्होंने महिला कलाकार को सिखाने के लिए हामी भर वो महीरा कलाकार थी भार्तिय शास्त्रिय संगीत की दिगच कलाकार केसरवाई केरकर केसरवाई केरकर का जन्म 13 जुलाई 1892 को गोव के पढ़जी के पास के एक गाउं केरी में वुआ था बच्पन में आसपास के मंदिरों में होने वाले भजन कीर्टन की आवास उनके कानों में बस्ती चली गई धीरे धीरे वो उन धुनों को गुनगुनाने लगी घर में मामा थे जिनिने गाने बजाने का बड़ा शौप था उन्होंने छोटी सी बच्ची को संगीत सीखने की प्रेडना गली। शुरुवात पास के बंदर के पुजाली से हुई। फिर जब वो आट साल के हुई, तो उन्हें उस्ताद अब्दुल करीम खाने शास्त्री संगीत की बारिक्या सिखाना शुरू किया। लेकिन ये स्लसला जादा लंबा नहीं चला। तरसल केसर भाई उस्ताद अब्दुल करीम खान से संगीत सीखने के लिए पोलापूर पे रहने लगी थी। लेकिन फिर कुछ पारिवारिक वजहों से उन्हें वापस गो आना पड़ा और संहीत की शिक्षा रुक करी। लेकिन जल्दी ही उन्होंने रामकृष्न बुवा से सीखना शुरू किया। ये सिलसला भी चार-पांच साल ही चला। केसर भाई केरकर को अपनी मा और मामा के साथ बॉंबे आना पड़ा। यहां उन्होंने कुछ समय तक सितार वादक उस्ताद बरकत उल्लाखा से शास्त्रेगाई की सीखी। इतने गुरू के पास सीखने के बाद केसर भाई केरकर उस्ताद ःल्लाध अखां साहब के पास पोंची थी। इस तौरान उनका विभा भी हो गया था। शायद यही वज़े भी थे ही कि उस्ताथ अल्लादियाखा ने केसरभाई केरकर को शिश्या बनाने से पहले कई कथन शर्ते रखी थी. एक कथन शर्त ये भी थी कि केसरभाई केरकर जब भी शास्त्रिय कारेक्रमों में गाएंगी, अपने गुरू के साथ ही गाएंगी. खेर, इन मुश्किल शर्तों के बीच केसरभाई केरकर ने शास्त्रिय संगीत की दीक्षा लिए. उन्होंने अपने गुरू के साथ ही कारेक्रम किये. अच्छा, अपने गुरू की तरह ही वो भी कथन रियास किया करती थी. केसरभाई केरकर लगतार दस-दस घंटे रियास करती थी. यही वज़े थी कि अल्ला दिया खा के साथ वो तब तक रही जब तक उस्ताद जीवित रही. 26 साल तक अपने गुरू के साथ गुरू शिश्य परंपरा को निभाने के बाद, संगीत सीखने के बाद, जब उस्ताद का निधन हुआ, उसके बाद ही केसरभाई केर करने अकेले मंचिय प्रस्तोतियां देना शुरू किया. अपने गुरू की तरहाई केसरभाई केरकर अखर स्वभाव की गईकर रही. उन्होंने आकाशवाणी से अपने कारिक्रम के प्रसारण की हामी कभी नहीं भरी. एक बड़ी संगीत कंपनी के साथ रिकॉर्डिंग का का किस्सा बड़ा मशूर है. गानों की रिकॉर्डिंग के बाद जब उनके अप्रूवल के लिए रिकॉर्डिंग भेजी गई तो उन्हों उनमें से कुछ गाने दुबारा रिकॉर्ड करने थे. उन्होंने ये जानकारी कंपनी के लोगों को दे दे. इसी दोरा उनकी तब रिकॉर्डिंग किये, गाने रिलीज कर देगी. इस बात को लेकर केसरभाई केरकर का उस कंपनी के साथ बड़ा विवाद हुआ. उन्होंने कंपनी से कहा कि अब उनके स्टूडियों में कभी नहीं जाएगी. उस तौर में गाय का इतने बड़े फैसले लेने से कतराते थे लेकिन केसरभाई केरकर ने करके दिखाया. 1977 में केसरभाई केरकर ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया. अच्छा ये भी सही होगी है कि इतने महान कलाकारों से सीखने के बावजूद 80 साहर की उम्र तक केसरभाई केरकर ने किसी को अपना शिश्य नहीं बनाया. या फिर यू कहें कि उन्हें कोई असा मिला ही नहीं जिसे वो अपने कला के वारिस के तौर पर देख पाती। केसरभाई केरकर को गुरू रबंधरनाद टेगॉड ने सुरुष्री की उपाधी दी थी। महराष्ट सरकार ने उन्हें राज्य गाईका की पद्वी से नवाजा था। इसके अलावा केसरभाई केरकर को पद्भूश्री और पद्मभूशन जैसे सरबोच नागरिक सम्मान से भी नवाजा गया। केसरवाई केरखर की एक भैचान ये भी कि वो उसे इलागते से आती है जहां से भारतिय फिल्म गाय की में महान लतामंगेशकर का नाम जुड़ा है लतामंगेशकर के मन में हमेशासे केसरवाई केरखर के लिए इससल्द कभाब रहा यहां तक की एक इंटर्व्यू में जड़ लटा मंगेशकर से पूछा गया कि उत्तरभारतिय शास्त्रिय संधीत में अगर किसी एक महान गाय का या गायर ता नाम चुनना हो तो वो किसे चुने गी? लटा मंगेशकर का जवाब था कि इसर भाई केरकर किजिए और फेस्बुक और ट्यूटर के जड़िये भी आप हमसे जू सकते हैं थैंक यू